यहाँ पर देखिए कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ साउंड की बात किया जाए, तीन है, लाउडनेस है, पिच है और टिम्बर है।
हम्म। हम्म। टिम्बर।
लाउडनेस क्या होता है? तो लाउडनेस का मतलब होता है, क्या होता है कि कोई चीज़ कितनी लाउड है, साउंड कितनी लाउड है। जैसे अगर किसी चीज़ में एम्पलीट्यूड कम है, जैसे इन दोनों एम्पलीट्यूड का मतलब होता है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट। जैसे यहाँ पर है, मान लीजिए ये आपका मीन सेंटर पोजीशन है, सेंटर से इतना, ये जो डिफरेंस इतने का है, सेंटर से जो उंगली के बीच में डिफरेंस है, है ना, ये तुम्हारा क्या है, ये मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का मतलब एक तरफ जितना खींचा जा सके। जैसे ये, ये आपका मान लीजिए झूला है, एक तरफ ये जितना ज़्यादा जाएगा, है ना, तो एक तरफ के डिस्टेंस को, मैक्सिमम डिस्टेंस को कहा जाता है एम्पलीट्यूड।
हम्म। हम्म।
अगर एम्पलीट्यूड कम होगा तो साउंड क्या होगा, स्लो होगा। एम्पलीट्यूड ज़्यादा होगा तो साउंड भी क्या होगा, लाउड होगा। इसका मतलब जो लाउडनेस ऑफ साउंड हुआ, ये वाइ-, एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन पर डिपेंड करता है। ये पूरा ऐसे ऐसे करता रहेगा तो वाइब्रेशन हो जाएगा। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट को एम्पलीट्यूड कहते हैं। अब ये जो लाउडनेस ऑफ साउंड को मेजर किसमें किया जाता है, तो डेसिबल में मेजर किया जाता है। अच्छा, डेसिबल जो है दर्द नापने की इकाई भी होती है, है ना। एक तो है साउंड के लाउडनेस को मेजर किया जाता है और दूसरा नंबर पेन को दर्द नापने की इकाई भी डेसिबल होती है।
हाँ सर।
और ये चीज़ महिलाओं, महिलाओं में 57 डेसिबल पेन सहन कर सकते हैं, लेकिन जबकि जो मेल होते हैं यानी कि पुरुष, वो केवल 45 डेसिबल पेन सहन कर सकते हैं। और ये 57 डेसिबल पेन यानी कि महिलाओं में बेबी बर्थ के समय होता है और पुरुषों में केवल 45 ही होता है। डन। तो डेसिबल से दो क्वेश्चन, एक तो साउंड की लाउडनेस को मेजर करेंगे और दूसरा नंबर क्या होता है, डेसिबल जो है दर्द नापने की एक यूनिट भी होती है।
है।
चलो ये चीज हो गया। अब जैसे यहाँ दिया गया है, यहाँ पर डेसिबल ये दर्द नापने की इकाई वाला नहीं है, ये क्या है, लाउडनेस ऑफ साउंड को मेजर करने का है। जैसे यहाँ दिया गया है नॉर्मल ब्रीदिंग अगर किया जाए तो वहाँ पर जो लाउडनेस होती है 10 डेसिबल होती है, 10 डेसिबल के इक्वल होगी। सॉफ्ट व्हिस्पर होगा मतलब फुसफुसाना, तो वहाँ पर 30 डेसिबल साउंड लगता है, है ना। और नॉर्मल कन्वर्सेशन, अगर आप नॉर्मल कन्वर्सेशन कर रहे हैं, नॉर्मल बात, नॉर्मल बात कर रहे हैं तो 60 डेसिबल लगता है, है ना साउंड।
Sixty
और बिजी ट्रैफिक, टी टी पी पी चारों तरफ होता है ना बिजी ट्रैफिक, तो वहाँ पर 70 डेसिबल।
seventy.
और एवरेज फैक्ट्री, नॉर्मल जो फैक्ट्री में होता है वो 80 डेसिबल तक जो है साउंड, वहाँ पर साउंड की लाउडनेस को मेजर किया जाता है।
तो ये चीज़ आपका अच्छा खासा क्वेश्चन है और बाकी इसमें आपके सामने है, है ना। आपको ये सारी चीज़ें ऐसे नोट्स में बना लेना है, लेकिन इसके साथ में ये फैक्ट फाइल तो लिखना ही है। फैक्ट फाइल से ये चीज़ क्लियर हो जाएगा, बोलने के लिए कितना डेसिबल आप साउंड लगा रहे हो, लाउडनेस पता चल जाएगा। दूसरा नंबर यहाँ पर देखिए, जो दूसरी चीज़ है, हाँ दूसरा चीज़ आपका है अल्ट्रासोनिक वेव्स। तो इस चीज़ को अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज सोनार में किया जाता है और सोनार का फुल फॉर्म होता है, क्या होता है, अब गांव वाला सोनार नहीं है ना, सोनार का फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग।
साउंड नेविगेशन वही पहले समझो
इसको आ, मतलब सोनार में अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज किया जाता है, है ना। अच्छा, इसके पहले ये समझ लिया जाए कि अल्ट्रासोनिक वेव्स होता क्या है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हम लोग को थोड़ा बैक आना होगा, और जिसमें आइडिबल और इनआइडिबल साउंड के बारे में। तो देखिए यहाँ पर साउंड दो, यहाँ पर साउंड को इन्होंने जैसा कि दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया है। एक तो उन्होंने कहा आइडिबल साउंड, आइडिबल साउंड, और दूसरा इन्होंने कहा, क्या कहा, inaudible sound, inaudible sound, audible और इनऑडिबल साउंड। तो अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जैसे दिया गया है, जो आइडिबल साउंड होता है, आइडिबल का मतलब जिस साउंड को हम सुन सकते हैं, a sound that can be hear, जिस साउंड को हम सुन सकते हैं वो होता है आइडिबल साउंड, है ना। और आइडिबल साउंड कितना होता है ये भी देखना जरूरी है। तो यहाँ देखो, we can hear sounds within frequencies ranging from 20 hertz to 20,000 hertz, this is called audible frequency range of sound. यानी कि जो आइडिबल साउंड होता है ये कितना होता है, 20 हर्ट्ज से लेकर कितना होता है, 20,000 हर्ट्ज जो होता है, 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज होता है आइडिबल साउंड की रेंज, है ना। और सुनो, कुछ साउंड होते हैं कि वो 20 हर्ट्ज से लेस देन होते हैं, इनको कहते हैं इंफ्रासोनिक साउंड। यानी कि इनऑडिबल साउंड को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक तो डिवाइड किया गया इंफ्रा और एक अल्ट्रा, एक इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक साउंड और दूसरा है अल्ट्रा।
अल अल्ट्रा
अल्ट्रा साउंड सुने होगे, अल्ट्रासोनिक साउंड, अल्ट्रासोनिक साउंड। तो यहाँ ध्यान दीजिए, इंफ्रासोनिक साउंड क्या होता है, तो इंफ्रासोनिक साउंड जो होता है ये क्या होता है, लेस देन, ये होता है तुम्हारा लेस देन 20 हर्ट्ज। ऐसा साउंड जो कि 20 हर्ट्ज से कम हो।
कम। कम।
और ऐसे साउंड को कौन सुनते हैं? जब भूकंप वगैरह आता है तो देखो हम लोग को पता नहीं चलता, लेकिन जानवरों को बहुत जल्दी पता चलता है, वो कूदने लगते हैं, है ना, कुत्ते वगैरह एकदम अपने भौकाल में आ जाते हैं,
कुत्ता।
हम्म,
मतलब उनको पता चल जाता है इधर उधर वो भागने लगते हैं, मतलब वो इस साउंड को सुन सकते हैं, है ना। या वैसे भी अभी कुत्ते वगैरह सो रहे हो, जरा सा देखो तुरंत जग कर बैठ जाते हैं एकदम से।
हम्म,
तो वो क्या होता है, इंफ्रासोनिक साउंड, जो कि ट्वेंटी हर्ट्ज से क्या होता है, कम होता है। और दूसरा नंबर अल्ट्रासोनिक साउंड क्या होता है, तो अल्ट्रासोनिक साउंड अल्ट्रा नाम से ही क्लियर है, जो क्या होता है, जिस साउंड की फ्रीक्वेंसी मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड हो, तो यहाँ जैसे लेस देन ट्वेंटी हर्ट्ज, तो अल्ट्रासोनिक में क्या कर दो, more than twenty thousand hertz. Clear, more than twenty thousand hertz. अब यहाँ से एक चीज़ ये देखने वाली बात है, यहाँ समझिएगा, देखो इसको अल्ट्रासोनिक साउंड, यहाँ पर ये हर्ट्ज क्या होता है, एक प्रश्न आ रहा है ना बार बार, हर्ट्ज क्या होता है, तो ये होता है यूनिट, यूनिट ऑफ साउंड। ये साउंड की यूनिट होती है, मतलब साउंड को मेजर किसमें किया जाता है, नहीं गलत हो गया कुछ, तो ये आपका हर्ट्ज क्या होता है, किसकी यूनिट होती है, फ्रीक्वेंसी। तो ये जो होता है आपका हर्ट्ज जो होता है, ये फ्रीक्वेंसी की, साउंड की फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है ना, तो फ्रीक्वेंसी की यूनिट हर्ट्ज होती है। एक्चुअल में इसका रीजन क्या है, जो फ्रीक्वेंसी होता है ना, फ्रीक्वेंसी is equal to होता है वन अपान टाइम पीरियड, ये चीज होता है आपका, Frequency is equal to one upon time period.
Yes sir.
तो फ्रीक्वेंसी की यूनिट की बात किया जाए तो वन अपान सेकंड हो जाता है, One upon second, और वन अपान सेकंड को तुम लिख सकते हो सेकंड की पावर माइनस वन, है ना, या पर सेकंड, चाहे सेकंड की पावर माइनस वन या इसको आप क्या लिख दो, पर
Yes sir. Minus
सेकंड
सेकंड। अब इसी चीज को यानी कि सेकंड की पावर माइनस वन को ही हर्ट्ज कहा जाता है, ध्यान देना, हर्ट्ज एच जेड से डिनोट करते हैं। क्लियर। तो ये जो फ्रीक्वेंसी होती है, साउंड के फ्रीक्वेंसी को मेजर किया जाता है हर्ट्ज में। हर्ट्ज को और क्या कहते हैं, पर सेकंड। इसका रीजन है क्योंकि फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू होता है one upon time period, means F is equal to one upon T होता है। डन, इतना क्लियर हुआ। अच्छा, अब दूसरा आता है आपका, दूसरा क्या होता है आपका, पिच होता है। दूसरा अगर बात किया जाए तो वो पिच है, यानी कि P I T C H. और पिच की अगर हिंदी में बात किया जाए तो इसकी हिंदी होती है तारत्व।
है ना। जैसे आप लोग नॉर्मली ये क्वेश्चन सुने होंगे कि एक बच्चे की साउंड क्या होती है, पतली होती है, लेकिन बाद में उन्हीं की साउंड क्या होती है, मोटी हो जाती है। या आप ये भी सुने होंगे आ, महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों की आवाज़ जो होती है मोटी होती है। इसका रीजन क्या है, यही पिच का ही रीजन है, है ना। ये जो है आपका पिच है। तो अगर बात किया जाए पिच क्या है, तो इसे आप बताएंगे श्रिलनेस या flatness of a sound. Shrillness, shrillness और flatness of a sound is called pitch. Shrillness और flatness of a sound is called pitch. मतलब साउंड की श्रिलनेस या जो है फ्लैटनेस को ही पिच कहते हैं। यहाँ पर देखो, अगर यहाँ से बात किया जाए तो मैन की वॉइस जो होती है वो फ्लैटनेस होती है, है ना। अगर यहाँ कहें a man's voice, a man's voice is, is flat, है ना। फ्लैट का मतलब थोड़ा जो है मोटी होती है, एंड हैज, और क्या होता है इसके बाद में, low pitch, has a low pitch. अब जिसकी पिच हाई होगी, जिसकी पिच साउंड की पिच जिसकी हाई होगी उसकी साउंड पतली होगी और साउंड श्रिलनेस होगा। तो मैन की साउंड क्या होती है, मोटी होती है। क्यों? हाँ, इसके अगर बात किया जाए बट अगर वुमेन की बात किया जाए तो क्या हो जाएगा, women's voice is shrill, women's voice, sorry, women voice, women's voice is shrill. इनकी वॉइस जो होती है क्या होती है, श्रिल होती है, पतली होती है, और इसके साथ में क्या होती है, and a high, and has a high, हाँ हाई पिच, और इसके साथ में जो साउंड की पिच होती है वो हाई होती है, है ना।
शरीर मतलब पतला। हाँ पापा।
दो चीज़ होता है आपका यहाँ पर।
कोचिंग।
यहाँ पर एक चीज़ यहाँ से अभी क्लियर हो जाएगा सारी चीज़। ये कह रहे हैं higher the frequency of a sound, अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी हायर होगी तो पिच भी क्या होगी, हायर होगी। और यही वजह है फ्रीक्वेंसी का मतलब कम ही समय में बहुत ज़्यादा बोल देना, और ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आपकी साउंड क्या होगी, पतली होगी। और ऐसा किसके साथ होता है, लड़कियों के साथ होता है। कभी उन लोग को लड़ते हुए देखे होगे भाई, कम ही समय में इतना तेजी से इतना जल्दी जल्दी पता नहीं क्या बोल देते, समझ में नहीं आता है। एक तो साउंड पतली है ना, या आप ऐसे समझ सकते हैं इस चीज़ को, फ़ोन में आप यूट्यूब तो देखते ही होंगे, वहाँ पर आता है टू एक्स,
Yes sir.
है ना। किसी का टू एक्स कर दो, लड़कों का फिर भी समझ में आता है, ठीक ठाक रहता है, लड़कियों का कर दो उनका कुछ ऐसे लगे हाँ कुछ कोई बोल रहा है बस, मतलब फ्रीक्वेंसी हाई हो जाएगी ना वहाँ पर। भाई To x में कर दोगे तो साउंड की स्पीड नॉर्मल से आप To x कर रहे हो, बहुत ज़्यादा कर रहे हो।
Yes sir. Yes.
वहाँ चार ऑप्शन रहता है, कम भी कर सकते हो आप और ज़्यादा भी कर सकते हो, हाँ, है ना।
Yes sir. Yes.
तो वही चीज़ होता है। तो मतलब अगर पूछ लिया जाए ये जो पिच ऑफ अ साउंड होती है किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन के ऊपर। जैसे आपका लाउडनेस किसके ऊपर डिपेंड करता था, एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन पर। तो बात किया जाए pitch, pitch of a sound depends on, depends on, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो यहाँ क्या बताओगे, फ्रीक्वेंसी के ऊपर, है ना। फ्रीक्वेंसी, जो साउंड की पिच होती है फ्रीक्वेंसी के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। और फ्रीक्वेंसी मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि अगर हायर फ्रीक्वेंसी होगी तो हायर पिच भी होगा। आप कह सकते हैं the higher, the higher the frequency of a sound, the
Higher.
higher the frequency of a sound, अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी क्या है, हायर है, अगर आपके साउंड की फ्रीक्वेंसी हायर है तो उस सिचुएशन में क्या होगा बताइए, the higher will be its pitch, the higher will be its pitch, तो उसकी पिच भी क्या होगी, हायर होगी।
Higher होगी।
बस इतना याद रखो, अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी हायर है तो उसकी पिच भी हायर होगी। डन। अब तीसरा आता है आपका टिम्बर। तीसरा क्या आता है आपका, Timber आता है।
Timbre.
तो देखिएगा यहाँ टिम्बर क्या होता है, T I M B R, ये भी आपका करेक्टरिस्टिक्स ही है। तो टिम्बर का मतलब ये होता है कि देखो सेम इंटेंसिटी और पिच की साउंड को सुना भी जा सकता है। तो यहाँ पर सीधा ब-, बोलो sound of the same intensity, sound of the same intensity and pitch, मतलब एक ही पिच और एक ही इंटेंसिटी की साउंड को, है ना, आप अलग-अलग पहचान भी सकते हो।
Yes sir.
Can be differentiated, can be differentiated by its wave form, wave form, और इसी को कहते हैं टिम्बर, है ना।
बस। तो आगे आप कह दीजिए are called timbre, are called timbre. अब यहाँ पर देखो, ये थोड़ा आपका है, ये कह रहे हैं सेम इंटेंसिटी की साउंड और सेम पिच की साउंड एक वेव फॉर्म के द्वारा आप पहचान सकते हैं। ये भी डिपेंड करता है कौन सी साउंड कहाँ से आ रही है, कितनी दूर से आ रही है। जैसे कोई पास में बोलता है तो आप साउंड को डिफ्रेंशिएट करने में ईजी हो जाएगा, वही साउंड अगर कोई दूर से बोल रहा है तब थोड़ा समस्या हो जाती है।
Yes.
तो इस चीज़ को कहते हैं टिम्बर। तो यहाँ अगर पूछ लिया जाए बताए टिम्बर किसके ऊपर डिपेंड करेगा, तो भाई सिंपल सा वेव फॉर्म के ऊपर डिपेंड करेगा। Timbre of sound depends on, depends on, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो आप सीधा क्या लिखेंगे, वेव फॉर्म। क्या लिखेंगे, वेव Form के ऊपर डिपेंड करता है।
Waveform.
तो आप यहाँ से सिंपल से एक आप कॉलम बना सकते हैं आराम से। यहाँ पर देखिए साउंड की कैरेक्टरिस्टिक्स तीन है, लाउडनेस है और लाउडनेस एम्पलीट्यूड पर डिपेंड करेगा, पिच है, पिच किसके ऊपर डिपेंड करेगा, Frequency के ऊपर, और टिम्बर किसके ऊपर डिपेंड करेगा,
Frequency.
Waveform.
Wave form के ऊपर डिपेंड करेगा। चलो अब एक बार जितना आप पढ़े हो उतना रिवीजन कर लो, साथ साथ में बोलते रहना है ना, ताकि याद हो जाए, अभी तैयार हो जाए। चलिए बताइए साउंड की ओवरऑल कैरेक्टरिस्टिक्स कितनी है,
Three.
तीन।
थ्री है। कौन कौन सी,
Loud.
Loudness, pitch,
Loudness, pitch,
Pitch timbre.
timbre.
Timbre. अच्छा लाउडनेस, लाउडनेस किसके ऊपर डिपेंड करता है, Amplitude of
The amplitude.
Amplitude.
Vibration, vibration के एम्पलीट्यूड पर।
Amplitude.
अगर एम्पलीट्यूड कम तो साउंड लाउड होगा या स्लो होगा,
Slow.
Amplitude कम होगा, ज्यादा डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, तो साउंड लाउड होगा या स्लो होगा, स्लो होगा ना।
Slow होगा।
अगर Amplitude क्या होगा, दूर से हम लाकर दूर रखेंगे है ना, एम्पलीट्यूड ज्यादा होगा तो लाउडनेस कैसा होगा, लाउड होगा, तेज होगा, है ना।
Slow. हाँ तेज
चलो दूसरा नंबर, लाउडनेस को किस में मेजर करते हैं, डेसिबल में।
डेसिबल में।
कितने, किसमें मेजर करते हैं, डेसिबल में, डीबी से डिनोट करेंगे।
डेसिबल।
अच्छा डेसिमल और डेसिमल में और किसको मेजर किया जाता है, पेन को, है ना।
पेन को।
वुमेन कितनी पेन सह सकती है,
Fifty seven. Fifty seven
fifty seven.
57 decibel का पेन, लेकिन जबकि मैन कितने पेन सह सकते हैं,
Forty five.
पैंतालीस।
45 डेसिबल पेन, यानी कि कौन ज़्यादा मजबूत है, वुमेन।
वुमेन।
Women.
इतना इनको मिल जाए खत्म ही हो जाएंगे।
Yes, sir.
चलो आगे देखो, साउंड एक आइडिबल साउंड होता है, एक इनआइडिबल sound.
Audible और inaudible Sound.
Audible sound का मतलब डेट can be here, जिनको सुना जा सकते हैं।
Here.
इनआइडिबल साउंड का मतलब डेट कांट बी here, जिनको सुना नहीं जा सकता है।
नहीं जा सकता।
आइडिबल साउंड की रेंज कितनी होती है, 20 hertz से लेकर 20,000 हर्ट्ज।
Twenty हर्ट्ज तक।
और इनआइडिबल साउंड की दो टाइप का होता है ये, एक होता है इंफ्रासोनिक
Yes sir.
एक
और
और एक होता है
अल्ट्रासोनिक।
ultrasonic
ultrasonic sound. Infrasonic sound की range less than 20 hertz और अल्ट्रासोनिक साउंड की रेंज बोलो more than 20,000 hertz.
less than twenty twenty hertz more than twenty thousand
अब ये बताइए हर्ट्ज क्या है, ये frequency of sound की यूनिट है।
unit of frequency unit है।
हर्ट्ज को और क्या कहते हैं? पर सेकंड कहते हैं, है ना।
Per second yes
ये फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या होता है? One upon
one upon time
time
time period.
yes
Done है ना। अच्छा, पिच क्या है? तो
तारक
Tarak
श्रिलनेस और फ्लैटनेस।
flat
श्रिलनेस का मतलब जो पतला, जो पतली आवाजें होती हैं, फ्लैटनेस का मतलब जो मोटी आवाज।
मोटा
मोटा।
साउंड का पतलापन या मोटापन ही पिच कहलाता है, है ना।
Yes sir
अच्छा, मैन की, मैंस के वॉइस की जो साउंड होती है फ्लैट होती है, और फ्लैट होने की वजह से क्या होता है?
yes sir
लो पिच होता है, है ना।
लो पिच होती है।
दूसरा नंबर, वुमेन की वॉइस क्या होती है? श्रिल
श्रिल
स्लिल होती है।
होती है, और इसलिए उनकी पिच क्या होती है?
हाई
हाई
हाई होती है, है ना। मतलब हम कह सकते हैं ये साउंड की जो पिच होती है किसके ऊपर डिपेंड करेगी?
फ्रीक्वेंसी
फ्रीक्वेंसी पर।
फ्रीक्वेंसी के ऊपर। इसका मतलब क्या हुआ, अगर, अगर साउंड की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है तो पिच क्या होगी?
यस सर
पिच भी ज़्यादा होगी।
हायर
ज़्यादा होगी।
अब बताओ, महिलाओं में साउंड की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है या पुरुषों में?
महिलाओं
महिलाओं
महिलाओं में, है ना, इसलिए वो कम समय में बहुत ज़्यादा बोल सकती हैं।
बोल दे जाते हैं।
ठीक, चलो अगला बताइए, टिम्बर क्या है? बोलो।
sound of the
तो sound of the same intensity और पिच, सेम इंटेंसिटी या पिच की साउंड को आसानी से डिफरेंशिएट, ये बताया जा सकता है कौन किसकी है, उसके वेव फॉर्म के द्वारा, उसके आवाज़ सुनकर, है ना।
Pitch yes sir
अच्छा, ये टिम्बर ऑफ साउंड किसके ऊपर डिपेंड करता है? वेव
waveform
waveform
फॉर्म के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। इतना क्लियर। यहाँ से भाई एक क्वेश्चन ये है आपका, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर डबल स्टार, कि साउंड के लाउडनेस को डेसिबल में मेजर किया जाता है, और इसके बाद में इसमें पेन को भी मेजर किया जाता है डेसिबल में ही। वुमेन 57 पेन डेसिबल का पेन बर्दाश्त कर सकते हैं और ये 45।
forty five
एक तीन क्वेश्चन ये हैं। दूसरा नंबर यहाँ से अच्छा खासा पूछा जाता है आपके कंपटीशन में भी कि आइडिबल साउंड की रेंज कितनी होती है, कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज, और इंफ्रासोनिक साउंड की range less than 20
twenty hundred twenty thousand hertz तक। Less than twenty hertz
twenty head.
hertz, और अल्ट्रासोनिक साउंड की range more than 20,000, है ना।
twenty thousand
ये चीज़ आपका, ये तीनों आगे चलकर भी मिलेगा, आगे भी मिलेगा। फिर तीसरा नंबर हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी की यूनिट होती है, F is equal to one upon T होती है, है ना।
time time.
फिर एक क्वेश्चन यहाँ से, बस इतना क्वेश्चन आपका ज़्यादा पूछा जाता है। डन है ना, आगे चलकर आगे भी मिलेगा आपको। डन। तो आज के लिए इतना ही। आई होप समझ में आया है, और समझ में आया हो तो भाई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you.